नमस्कार विख्यात फूट से मैं अचना आपका स्वागत करती हूं आज मैं आपको सूजी के बताश्य बनाना सिखाऊंगे यह देखिए बहुती बड़ी बताश्य बनते हैं घर में हम बहुती अच्छे बताश्य बना सकते हैं बिल्कुल बजार की तरह से और यह क्रिस्पी बहुत है यह देखिए यह तुरंत के बने बताश्य अभी एक घंटे बार और ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे और यह सूजी के बताश्य आटे के नहीं है आपकि सूजी के बताश्य बनांसे ज्यादा अच्छे लगते हैं हर जगह यह मिलते नहीं है इसलिए मैं आज रेस्पी आपके संग स्विवर कर रही हूं आए देखते हैं कैसे बनते हैं सूजी के बताशे यह एक छोटी कटोरी है इसके नाप से मैंने चार कटोरी सूजी ले लिया है, सूजी यहाँ पर मैंने महीन वाली ली है, अगर आपके पास मोटी सूजी है, तो आप इसे हलका सा मिक्सी में चला ले, तो यह महीन हो जाएगी, सूजी में कुछ भी नहीं डालना है, कोई सोडा नहीं, कोई बेकिंग पॉडर नहीं, कुछ भी नहीं, अब इसी कटोरी के नाप से मैंने चार कटोरी सूजी लिया, तो मैं इसमें आधा कटोरी ओयल डालूंगी, इस कटोरी के नाप से मैंने आधी कटोरी ओयल ले लिया है, और इस ओयल को गरम कर लिया है, अब यह ओयल हम इसी सूजी में डाल देंगे, ओयल बहुत ही बढ़िया गरम लेना है, और इसे चम्मच से मिक्स कर देते हैं, हाथ ना लगाएं इसमें, क्योंकि यह बिल्कुल गरम तेल है, इसलिए मैं इसे चम्मच से कर रही हूं, सूजी में बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है, अब हम इसमें पानी डालेंगे, में पानी गरम कर लिया है, यह पानी थोड़ा था तेज गरम हो बहुत तेज भी नहीं लेकिन गुन-गुने से थोड़ा तेज हीुआ आएए心 सूजी के अंठा मारते हूं, पहले हम इसमें आधा पानी ही डालेंगे और मारके देखेंगे, mountains, थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, सूजी बहुती जल्दी पानी सोकती है, थोड़ा थोड़ा करके ही डालेंगे, जिससे कि आठी जीला नहो, थोड़ा से और एक सौट डो बनाएंगे इसका, अब सूजी इतनी थंडी हो गई है, कि हम इसमें हाथ लगा सकते हैं, पानी का रेशू सूजी पर डिपेंड करता है कभी कभी सूजी बहुत ज़्यादा पानी सोपती है और कभी कम अभी हमने इसमें अधा ही पानी डाला है थोड़ा सा और डालते हैं बिल्कुल सॉफ्ट डो लगा लेते हैं अब हम इसे दस मिनट का रेस्ट देंगे सूजी को एक प्लेट से ढख कर रख देते हैं इसे दस मिनट का रेस्ट देंगे उसके बाद बताशे बनाएंगे एक कटोरी पानी में अभी दो चमश पानी रह गया है जो रहत होगी तो अभी हम इसको यूज करेंगे कि दस से पंद्रा मिनट हो गए हैं आये सूजी देखते हैं थोड़ा सा टाइट हो गई है लेकिन फिर भी अभी हम इसमें पानी नहीं मिलाएंगे इसको ऐसे ही मलेंगे पांस मिनट तक अच्छी तरह से इसको खुब अच्छी तरह से गूंदेंगे अब भी सूजी सॉफ्ट हो गई है मैंने इसमें पानी नहीं मिलाया है अगर आप करते हैं और आपके सूजी टाइट होती है तो आप इसमें एक एक चमस पानी डालते जाएं बताशों को क्रिस्पी बनाने के लिए इनको ऐसे पटक पटक कर माणना है इसके दाने टूट ज बनेंगे आप लोग भी इन ऐसे ही पटक पटक कर आठे को माणने यह ट्रीक ही बताशे को क्रिस्पी बनाएगी सुजी विल्कुल अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गई है मुर्ति मर्या डो हो गया है विल्कुल सॉफ्ट डो है यह देखी अब हम इसकी छोटी छोटी लोई ब बनाएंगे अब एक टुकड़ेक उठाते हैं और इसकी छोटी छोटी लोई बना लेते हैं बहुत छोटी भी नहीं और बहुत बड़ी नहीं क्योंकि यह बताशे हलके से मोटे बनते हैं दूसी तरफ मैंने कड़ाई में कोकिंग ओयल जड़ा दिया है इसकी लोई हमें इतनी छोटी कातनी है जैसे एक छोटा नीभू होता है और इसके दो या तीन पाब कर दिया जाए उतनी बड़ी लोई बनानी है जब तक हम इसकी लोई बनाएंगे तब तक ओयल गरम हो अब हमें एक लोई को गोल करेंगे गया वाल बना लेते हैं और पहले उनको फ्राइब करेंगे उसके बाद ही दूसरी बॉल बनाएंगे देखिए मैंने 7 गोले बना लिए हैं बाकी के आठे को डाकर रख देते हैं एक गोले को उठाते जाएंगे और बेलन से दबाएंगे सिर्फ में 1 बेलन आफा, इससे भर बटाश समय पलब करें काड़ा अच्छी तेज गरम है टेल महुत बड़ी हैं इसमें बटासों दिरिय दीर यदाने की ज़र नहीं है बतासों को बना कर रखना नहीं है हाथ यहाथ बेलते जाएं और कड़ाई में डालते जाएं इन्हें चलाने की विजुरत नहीं है यह दीरी दीरी अपने आप भी टेल में जाने के बद फूलते जाएंगी देखिए कितनी अच्छी तरह से फूलने लगे हैं ना अगर डो बहुत भी अच्छी तरह से मड़ा हुआ है उसे पटक पटक के हमने माड़ा है तो बतासे अपने आप फूलेंगे चम्मच लगाने की भी जुर्वत नहीं पड़ेगी इसमें अगर एक डो बतासे नहीं फूलते हैं तो आप उसकी पाप्री चाट बना कर खा सकते है एक बार जब सारे बतासे फूल जाएं तो गैस स्यो कर देंगे अब इनको स्लोग एस पर ही दीर धीर तलने देंगे नीचे से इने गुलादी कलर का करना है और उपर से यह जो वाइट पर अतना इनके ओपर हमें तेल उछालना है जब पहले एक बार यह नीचे से शिख जा जाएंगे जिससे उपर की परत भी इनकी गुलाबी हो जाएगी बजार में ऐसे ही आते हैं ना एक तरफ हलके सिके और एक तरफ जादा तो इसी तरह से नीचे से गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए और उपर से ओल डालते जाएंगे बतासरे के उपर तो यह क्रिस्पी हो जाएं कि इसी से यह क्रिस्पी बनेंगे सॉफ्ट नहीं रहेंगे नहीं तो कभी-कभी ऐसा होता है बनाने के बाद उस समय तो टाइट रहते हैं और उसके बाद थोड़ी देर बाद ही सॉफ्ट हो जाते हैं लेखिए मीचे से बतासरे कितने अच्छे कलर क्यों हो गए हैं अब हम एक कटोरा लेंगे और एक छन्नी इसको उपर बताशे निकालते जाएंगे जिससे कि इनका एक्स्ट्र ओयल निकल जाए इसी तरह से दूसरे बताशे बना लेते हैं थोड़ी सी ट्रिक है और बिल्कुल बजार जैसे बताशे घर पर ही बन जाएंगे इस लॉक्डाउन में बाहर नहीं जाना पड़ेगा और घर पर ही बनाईए और खाईए इसी तरह से एक छन्नी में इनको निकालते जाएंगे जिससे इनका एक्स्ट्र ओयल नीचे चला जाए एक बार और देखिए इसी तरह से मैंने सारे बताशे बना लिये हैं आप कब बना रहे हैं ये बताशे मुझे जरूर बताईए यहां मैंने करीब 200 ग्राम सूजी ली थी और इतने में 40-50 बताशे आराम से बन गए हैं अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज करिए और मेरी रेस्पी कैसी लगती है अगर अच्छी लगती है तिसे लाइक सियर करिए थैंक यू